आपके ग्राहक की खुशी से आपकी दुकान पर ग्राहक को लाने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
रुक करते हैं अपनी अगली बड़ी खबर की ओर, जो एडिबल oil से है। तो बता दें, खुदरा महंगाई में अगले महीने से थोड़ी राहत मिल सकती है। इसकी मुख्य वजह है कि इंडोनेशिया सोमवार यानी तेईस मई से फिर से पाम oil के निर्यात निर्यात शुरू करने जा रहा है। तो अट्ठाईस अप्रैल से इंडोनेशिया ने पाम oil के निर्यात पर रोक लगा रखी थी, ऐसा सब जानते हैं। वहीं इससे भारत में पाम oil की कीमत में बढ़ोतरी का सिलसिला शुरू हो गया था और उसका असर सभी खाद्य तेलों के दाम पर भी देखा जा रहा था। वहीं रूस यूक्रेन युद्ध की वजह से सूरजमुखी के तेल का आयात पहले से ही प्रभावित है, इसलिए इंडोनेशिया की तरफ से पाम oil के निर्यात पर रोक लगाने के फैसले से खाद्य तेल की कीमतों में तेजी को समर्थन मिल रहा था। अब इंडोनेशिया के इस फैसले से बड़ी राहत मिलने वाली है। मार्च की खुदरा महंगाई दर में खाद्य तेल के दाम में अठारह प्रतिशत और अप्रैल में सत्रह प्रतिशत की बढ़ोतरी दर्ज की गई थी। वहीं भारत में खाद्य तेल की खपत दो सौ पच्चीस लाख टन की है, इसमें अस्सी लाख टन पाम oil शामिल है। वहीं भारत सालाना चालीस लाख टन आयात इंडोनेशिया से करता है। वहीं इंडोनेशिया बासठ प्रतिशत की हिस्सेदारी के साथ विश्व का सबसे बड़ा पाम oil उत्पादक देश है। वहीं दूसरे नंबर पर मलेशिया है, लेकिन मलेशिया पाम oil में दुनिया की ज़रूरत को पूरा करने में सक्षम नहीं है। वहीं इंडोनेशिया से पाम oil का आयात फिर से शुरू होने से खाद्य तेल के साथ साबुन, शैम्पू, बिस्किट, टूथपेस्ट जैसी एफ एम सी जी सेक्टर की वस्तुओं की कीमत में भी राहत मिल सकती है। इन सभी के उत्पादन में पाम oil का इस्तेमाल होता है। वहीं इंडोनेशिया ने अपने देश में खाद्य तेल की बढ़ती कीमतों को देखते हुए पाम oil के निर्यात पर रोक लगाने का फैसला किया था, लेकिन किसानों को हो रहे भारी नुकसान को देखते हुए अब फिर से निर्यात खोलने का फैसला इंडोनेशिया ने किया है। तो ये थी बात कि इंडोनेशिया ने तेईस मई से पाम oil के export पर लगाए बैन को हटा लेगा। वहीं जिसके बाद खाने के तेल की सप्लाई जो बढ़ाने में मदद भी मिलेगी, जिसके जिससे कीमतों में कमी आने की भी उम्मीद जताई जा रही है। तो आज की बड़ी खबरों में बस इतना ही, लेकिन और बड़ी अहम खबरों के लिए आप बने रहिए मार्केट टाइम्स टीवी के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
टैक्स से जुड़ी परेशानियों से आपके कारोबार का पूरा विवरण तैयार करने तक। बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।